एमेजोन से वजिन मापने की मशीन खरी दी है ये 890 की है ये मशीन अच्छी से पैक करके दिया है देखें यहां पे अब इसे खोल के देख लेंगे फैसा है अच्छा पैकिंग किया है कि इसे पैकिंग में से निकाला है ऐसा है इसके उपर का बॉक्स एनलोग परसनल स्केल बलके यहां पे दिया है वी केर हेल्ट तीन डिजाइन्स में आते हैं यहां देखिए हमने यह खरीदा है तीचे भी कुछ दिया है यहां पर भी वही नाम दिया है यहां पर मैग्समन वेट कितना मेजर करती है वो दिया है 120 है यहां पर दिखिए नहीं स्किप वे जैसा इसका फ्लोर है सेफटी है जापे हम पाउं रखते है ना वापे स्लिप नहीं वे जैसा दिये है वैसे सेफटी जैसे डिजाइन किये है वो और यह आरन करेने के वज़े से यह ज़ादा दिन तक चलेगी बोलती है यहां पर दिया है और ISO सर्टिफाइड है यहां पर इंपोर्टन टिप्स दिया है कैसे यूज करना बोलके यहां पर उसकी पेसिफिकेशन दिया है मशिन के बारे में 500 ग्राम से यान कि आदा किलो से 120 तक मेजर करेगी यह और प्रडॉक्ट वेट है 1.43 केजी है और उसका साइज भी दिया है लैंथ बेट और उसकी हाइड सब कुछ दिया है यहां अब इसे खोल के देख लेंगे लाने के बाद इसे खोल लिया था तब इसके उपर डेट भी लिखा है और यहां पर इंस्ट्रक्शन दिया है कैसे यूज करना है बेपर दिया है और यहां पर कार्ड भी दिया है वारंटी कार्ड यहां पर भी लिखा है हमने यहां पर जिसन के अंदर इसे रेजिस्टर करना चाहिए वारंटी के लिए छे मैने की वारंटी है इसके उपर और ये यूस करने का लिया है अब इसे मशीन को बाहर निकाल के देख लेंगे कैसे कैसे करना है यहां पर देखिए पहला इंस्ट्रक्शन दिया है पुल एंड रिमूद वायर बिफोर यूस उपयोग से पहले तार को खीचे और निकाल इंगलीश और हिंदी दोनों में दिया है यहां पर देखिए फोटो पे भी दिया है कहां यह वायर बिया पीचे है वो खीच लेंगे इसे दिखिए पुल एंड रिमूद वायर बिफोर यूस योग से पहले तार को खीचे और निकाल इये के लिया है और सेकेंड इंस्ट्रक्शन देख लेंगे यूस जिरो अज जिस्टर का इस्तामाल करके जिरो हीरो दिस्ट करो एंड पर दिया है और no battery needed इसे battery की जरुँद नहीं है के दिया है यहाँ पर battery वगेर की जरुद नहीं है और दोगे kijken यहाँ पर इस mark को उन्हों बोले है move right to set 0 के दिया है हम right को move करके 0 को set करेंगे दोगे को देखे जीरो को set कर लिया है अब इसे wait करके देख लेंगे देखे उन्होंने आदा किलो बोला है मेरे पास ये आदा किलो को डिबा है ये रख दूँगी दिखे आदा किलो की मेजरमेंट एक्जाक दिखा रहा है एक किलो का रखूंगी सुका खुप रहा है एक किलो का एक किलो भी एक्जाक दिखा रहा है अब पांच किलो का रख के द प्लेन रहना चाहिए उपर नीचे नहीं रहना चाहिए प्लेन सर्फेस पे ही रखके मेजर कर लिजे बॉड़ी वेट ऑफ और अच्छी है यह यह मशीन आप भी मशीन पर्चेस कर सकते हैं मैंने एमेज़ान से खरीदा है जबी भी आप वेट चक करें तो जीरो को सेटिंग क करके चक करिए एक बार आगे पिछे होता है वह जीरो से अब जीरो करके बॉडी वेड चक कर लीजिए अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेर कीजिए अपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स फूरोचीन जो खिया हम स सब्सक्राइब जीरो कि फिए बया जयर से अ, नहीं है, भार आपको मेरा शेर कीजियो और आपको मेरा आपको